धान में दूसरी यूरिया के साथ ऐसे कौन से उर्वरक तत्व डालें जिससे हमारी अच्छी पैदावार देखने को मिले। इसी टॉपिक पर आज हम बात करने वाले हैं किसान मित्रों। मैं एस के विश्वकर्मा स्वागत करता हूं हमारे अपने YouTube channel S K all knowledge में। किसान भाइयों, सबसे पहले मैं आप लोगों से निवेदन करूंगा कि चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाली बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट जानकारी हम अपने किसान मित्रों तक देते रहें। किसान मित्रों, हमारे किसान भाई क्या करते हैं कि जो कम अवधि वाली धान की वैरायटियाँ होती हैं और ज़्यादा अवधि वाली धान की वैरायटियाँ होती हैं तो उसको हम अलग अलग भागों में डिवाइड करेंगे जो हम यूरिया खाद डालते हैं और उसमें कौन कौन से उर्वरक मिलाने चाहिए वो भी मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। कई जगह से हमारे किसान भाइयों के कमेंट्स आ रहे हैं कि हमारे धान की ग्रोथ रुकी हुई है, बढ़ नहीं रही है, तो वो क्या कर रहे हैं कि दुकानदारों को ला रहे हैं जहाँ से दवाई उठा कर लाए हैं और अपनी फसल को दिखा रहे हैं कि भाई हमने तो यूरिया के साथ जिंक, सल्फ़र, फास्फोरस ये सभी तत्व डाले हैं, लेकिन हमारे धान की ग्रोथ रुकी हुई है। इसका एक और कारण होता है किसान मित्रों, जो हमारे धान की जड़ों में लगा होता है वो हमारे धान की ग्रोथ को बढ़ने नहीं देता है। आपने अक्सर देखा होगा कोई भी पौधा उखाड़ के तो उसमें एक लाल धागा जैसा, लाल धागा जैसा आपको नज़र बारीकी तरीके से देखना, उसमें लाल धागा जैसा कीट नज़र आएगा, वो आपकी धान की फसल को बिल्कुल ग्रोथ बढ़ने नहीं देगा। इसके विषय पर किसान मित्रों मैं अगला वीडियो जल्द ही बनाकर दूंगा कि इसकी रोकथाम कैसे करें। किसान मित्रों बात कर लें कि धान की जो आपकी कम अवधि की वैरायटी है 120 से 130 दिन में पकने वाली, तो उसमें आप दूसरी यूरिया के साथ ऐसा कौन सा उर्वरक मिलाकर डालें जो आपके धान की ग्रोथ को बढ़ाए। जब आपके धान की बालियां निकलें वो बिल्कुल लंबी निकलें, दाना कोई भी दगीला ना हो और जो दाने की चमक बहुत ही अच्छी हो, क्योंकि 40 दिन के समथिंग दूसरी यूरिया हमारे किसान भाई डालते हैं अपनी धान की फसल में। तो मैं उन किसान भाइयों को मैं बताना चाहूँगा कि यूरिया के साथ इस उर्वरक पोषक तत्व को मिलाने से आपके धान में जो है कल्ले ही कल्ले नज़र आएंगे। मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को बताया था कि अगर कल्ले नहीं निकलेंगे तो जाहिर सी बात है हमारी पैदावार पर काफ़ी असर पड़ सकता है किसान मित्रों। तो दूसरी यूरिया के साथ हमें कौन सा उर्वरक देना है, चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ। किसान भाइयों, दूसरी यूरिया जब अपने धान की फसल में डालें तो उसके साथ आप bio booster जो बायो ऑर्गेनिक सॉइल ग्रेनुअल्स के नाम से आता है वो आपको पाँच के जी के पैकेट एक ले लेना है और अपने यूरिया के साथ लगभग आप दूसरी यूरिया डालें तब यूरिया आपको लगभग तीस से पैंतीस के जी के हिसाब से पर एकड़ के हिसाब से आपको डालना है। आप देखेंगे लगभग पाँच से छः दिन में आपका रिजल्ट जो है नंबर वन रिजल्ट आकर देगा, क्योंकि कई किसान भाइयों का मैंने खे, खेतों में देखा है कि बहुत ही अच्छा रिजल्ट आया है। तो मैंने भी सोचा कि अपने किसान मित्रों तक bio booster की बात बता दूं ताकि उनका भी जो धान जल्दी से खाब ले जाए यानी ग्रोथ रुकी हुई अगर ग्रोथ है तो बहुत ही जल्दी ग्रोथ को पकड़ेगा किसान मित्रों। किसान मित्रों, अगर हमारा सुझाव अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, लाइक के साथ हमारे किसान मित्रों तक शेयर करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि उनको भी इस चीज़ की नॉलेज मिल जाए। मिलते हैं किसान भाइयों अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।